नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education hub में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं इम्पॉर्टेंट सर्कुलर के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने ओपन किया हुआ है circular number 21 oblique 2021 जो कि रिलीज़ किया गया twenty eighth of December 2021 को। सब्जेक्ट में आप स्टडी करेंगे तो यहाँ पे मेंशन है one time relaxation for verification of all income tax returns e file for the assessment year 2020-21 which are pending for verification and processing of such returns. तो यहाँ पे आपको Relaxation दिया गया है अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर रहे हैं फॉर असेसमेंट ईयर 2020-21 जो कि पेंडिंग रह गया था, अगर आपका ई वेरिफिकेशन नहीं हो पाया था उस रीज़न की वजह से अगर आपका इनकम टैक्स रिटर्न पेंडिंग रह गया था तो आप उसको कर सकते हैं। डेट कब तक है आप यहाँ पे देख सकते हैं। Such verification process must be completed by twenty eight of Feb 2022। तो यहाँ पे आपको लास्ट फैब तक डेट जो है वो एक्सटेंड कर दिया गया है, आप वहाँ तक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपको पैराग्राफ 1 में प्रोसीजर दिया गया है through Aadhaar OTP by logging into e filing account through net banking, EBC through bank account number, EBC through demand account number, EBC through bank ATM, by sending a duly signed physical copy of ITR 4 through post to the CPC Bengaluru. तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, प्रोसीजर मेंशन किया गया है। अब यहाँ नीचे देखिए क्या मेंशन है, in respect of all ITRs for assessment year 2020-21 which were uploaded electrically by the taxpayers within the time allowed under section 139 of the Act and which have remained incompleted due to non-submission of ITR 4 form pending e-verification. अगर आप अपना ITR file कर रहे थे असेसमेंट ईयर 2020-21 का इलेक्ट्रिकली आप फाइल कर रहे थे और वहाँ पे कुछ इश्यूज आ रहे थे, उस वजह से आपका जो ई वेरिफिकेशन है वो पेंडिंग रह गया था और आप नहीं कर पाए थे, तो अब आप कर सकते हैं। लास्ट में देखेंगे तो मेंशन है by sending a duly sign physical copy of ITR 4 to CPC Bengaluru through speed post और through EBC OTP modes are listed in paragraph 1 above. Such verification process must be completed by 28 of Feb 2022। तो यहाँ पे आप कर सकते हैं, आपको फिजिकली सिग्नेचर करके कॉपी पे ITR 4 की जो करनी है आपको सीपीसी को करनी है, या फिर आप बेंगलुरु में स्पीड पोस्ट भी कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे एक और ऑप्शन है EBC OTP mode से भी आप कर सकते हैं, जो कि पैराग्राफ 1 में मेंशन किया गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप प्रोसीजर स्टडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका जो income tax assessment year 2020-21 का अगर पेंडिंग में रह गया था ई वेरिफिकेशन की वजह से, तो आप इसको कर सकते हैं। डेट एक्सटेंड की गई है 28 ऑफ फेब 2022 तक। तो तो ये छोटा सा सर्कुलर जो कि इंपॉर्टेंट था मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है। I wish ये आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank.